दोस्तों, आपका चैनल Piping And Mechanical Gyan में हृदय की गहराई से स्वागत है। आज के इस video में जानने वाले हैं mechanical fitter, general fitter, mechanical technician के लिए interview के दौरान क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Mechanical fitter, general fitter, mechanical technician के काम को oil and gas refinery plant में या petrochemical plant में दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहला Static equipment और दूसरा रोटरी इक्विपमेंट। Static equipment यानी कि जो इक्विपमेंट फिक्स इक्विपमेंट होता है, जैसे कि column, heat exchanger, pressure vessel, reactor, fin fan, drum, storage tank इत्यादि, ये सब Static equipment में आते हैं। और रोटरी इक्विपमेंट यानी कि जो इक्विपमेंट रोटेटिंग होता है या घूमता है, जैसे कि pumps, compressors, turbines, motors, blowers, fans, gear box इत्यादि, ये सब रोटरी इक्विपमेंट में आते हैं। जब प्लांट का shortdown होता है तो ज़्यादा काम Static equipment का होता है। जब आप interview देने जाएंगे तो सबसे पहले क्लाइंट पूछेगा कि आप कहाँ-कहाँ काम किए हैं और कौन-कौन से इक्विपमेंट में किए हैं। तो आप जहाँ-जहाँ काम किए हैं और जिस-जिस इक्विपमेंट में किए हैं बता दीजिए। आप जिस भी इक्विपमेंट को बताएंगे कि मैं इस इस इक्विपमेंट में काम किया हूँ तो उसको अच्छे से पढ़कर तैयार रखिए, क्योंकि क्लाइंट उसी से संबंधित ज़्यादा क्वेश्चन कर सकता है। नहीं तो उस कंपनी में जिस इक्विपमेंट का ज़्यादा काम रहेगा उससे संबंधित क्वेश्चन पूछेगा। तो चलिए जानते हैं Static equipment के बारे में क्या-क्या क्वेश्चन पूछ सकता है। रोटरी इक्विपमेंट के बारे में क्वेश्चन आंसर वाला video मैं अपने चैनल पर जल्दी अपलोड कर दूंगा, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, gasket कितने टाइप का होता है? तो आपको उत्तर में बताना है gasket तीन प्रकार का होता है। पहला मेटालिक gasket, दूसरा नॉन मेटालिक gasket, तीसरा सेमी मेटालिक या कंपोजिट gasket. और gasket के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मेरा gasket वाला video देख सकते हैं। आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, gasket दिखाएगा या gasket का पिक्चर दिखाकर पूछेगा कि यह कौन सा gasket है, कितने इंच का है और यह कितने प्रेशर या क्लास का है। ज़्यादातर स्पायरल वुंड gasket ही दिखाता है, तो उत्तर में आपको बताना है यह स्पायरल वुंड gasket है। और यहाँ gasket का साइज लिखा रहता है, तो देखकर बताना है कि यह कितने इंच का gasket है। तो यह छः इंच का gasket है। और यहाँ प्रेशर लिखा रहता है, तो देखकर बताना है कि यह कितने प्रेशर या क्लास का है। तो यह gasket 600 क्लास या 600 प्रेशर का है। और यह इनर रिंग है और यह आउटर रिंग है, यह बाइंडिंग मटेरियल है, इसके बारे में भी पूछ सकता है।
अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, ब्लाइंड कितने टाइप का होता है, और पिक्चर दिखाकर पूछ सकता है कि यह कौन सा ब्लाइंड है। तो उत्तर में बताना है, ब्लाइंड जनरली पांच प्रकार का होता है, flange या end blind, spectacle blind, ring spacer blind, spur blind, orifice plate blind. अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, आप heat exchanger में काम किए हैं, heat exchanger कितने टाइप का होता है? तो उत्तर में बताना है, हाँ काम किए हैं। Heat exchanger मुख्यतः चार प्रकार का होता है। पहला shell and tube heat exchanger, दूसरा plate and frame heat exchanger, तीसरा डबल पाइप heat exchanger, चौथा एयर कूलर heat exchanger. और अब shell and tube type heat exchanger में दो तीन टाइप heat exchanger का नाम बता सकते हैं, जैसे कि floating head heat exchanger, fixed tube sheet heat exchanger, U tube heat exchanger. अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, heat exchanger के पार्ट्स के नाम बताओ और उसमें आप क्या काम किए हैं। उत्तर में heat exchanger के कुछ पार्ट्स के नाम बता सकते हैं, जैसे channel head, distributor, dome cover या back cover, tube bundle, tube sheet, tie rod, baffle, tube outlet, shell outlet, tube inlet, shell inlet, shell इत्यादि। ज़्यादातर oil and refinery gas plant में floating head type heat exchanger या fixed tube type heat exchanger use किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है कि आप फिन फैन में काम किए हो, उसमें क्या काम होता है? उत्तर में बताना है, हाँ सर फिन फैन में काम किया है। यह फिन फैन है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इसमें प्लग लगा होता है और क्यूसी इंस्पेक्टर बोलेगा कि इसमें का सारा प्लग खोलना है तो सारा प्लग खोलेंगे, नहीं तो जिस जिस प्लग पर क्यूसी इंस्पेक्टर मार्किंग करेगा उसी प्लग को रिमूव करने के लिए बोलेगा। प्लग में इस टाइप का वाशर लगा होता है। प्लग को खोलने के लिए 35 एम एम या 36 एम एम या 41 एम एम का हैंड टॉर्क रिंच या रैचेट यूज किया जाता है। अगर प्लग का हेक्स खराब हो गया है तो 36 एम एम या 41 एम एम के स्पड रिंच में पाइप डालकर खोलते हैं और खोलने के बाद उसके ट्यूब को हाइड्रोजेटिंग या एयर के द्वारा क्लीन किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, डिस्टिलेशन column या टावर में आप काम किए हो, उसके अंदर क्या क्या पार्ट्स होता है, उसके अंदर क्या काम होता है? उत्तर में बताना है, हाँ सर column में काम किया है, उसके अंदर manway tray, down comer, tray, outlet weir, distributor pipe, demister pad, purl ring इत्यादि, ये सब column के अंदर होता है। Column के अंदर मैनवे ट्रे को ओपन करने के लिए सबसे पहले ऊपर से खोलते हुए नीचे तक जाते हैं। उसके बाद इंस्पेक्शन होता है। इंस्पेक्शन करने के बाद जो मैकेनिकल वर्क इंस्पेक्टर रिक्वायर करता है उसको कंप्लीट करने के बाद मैनवे ट्रे को नीचे से ऊपर की तरफ बॉक्सअप करते हैं और ट्रे को लेयर बाय लेयर हाउसकीपिंग करते आते हैं।
अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, ट्रे कितने टाइप के होते हैं? उत्तर में तीन चार ट्रे का नाम बता सकते हैं, जैसे bubble cap tray, valve tray, baffle tray, double flow tray, sieve tray, chimney tray. Next question पूछ सकता है, बोल्ट कितने टाइप का होता है? उत्तर में बताना है, बोल्ट अनेक प्रकार का होता है, जैसे हेक्सागोनल बोल्ट या machine bolt, stud bolt, anchor bolt, eye bolt, Allen bolt. चार पांच बोल्ट का नाम बता सकते हैं। Oil and gas refinery plant में सबसे ज़्यादा स्टड बोल्ट यूज किया जाता है, जिसके दोनों साइड नट लगता है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, वाल्व कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर में बताना है, वाल्व अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे ball valve, gate valve, globe valve, butterfly valve, check valve, needle valve, angle valve, control valve इत्यादि। सात से आठ वाल्व का नाम बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, वाल्व का पिक्चर दिखाकर पूछेगा कि बताओ ये कौन सा वाल्व है, और वाल्व के सिंबल के बारे में भी पूछ सकता है कि ये कौन सा वाल्व का सिंबल है, या किसी भी वाल्व का सिंबल ड्रा करने के लिए भी बोल सकता है। सर मैं आपको वाल्व को पहचान कर बताना होगा कि वह कौन सा वाल्व है, तो वाल्व का सिंबल भी देखकर बताना होगा कि यह किस वाल्व का सिंबल है, या जिस वाल्व का सिंबल ड्रा करने के लिए बोलेगा तो उस वाल्व का सिंबल भी ड्रा करना पड़ेगा। इसीलिए ये सब आपको याद रखना होगा। और वाल्व और वाल्व के सिंबल के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरा Types of valve और सिंबल वाला वीडियो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में लिंक दिया हूँ। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, बटरफ्लाई वाल्व में कितने टाइप का बोल्ट लगते हैं? तो उत्तर में आपको बताना है, मशीन बोल्ट या हेक्सागोनल बोल्ट और स्टड बोल्ट लगते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, मशीन बोल्ट कितना लगेगा और कहाँ कहाँ लगेगा तथा स्टड बोल्ट कितना लगेगा। उत्तर में आपको बताना है, मशीन बोल्ट चार लगेगा, दो यहाँ अप साइड लगेगा और दो यहाँ डाउन साइड लगेगा और बाकी सब में स्टड बोल्ट लगेगा। और किसी किसी बटरफ्लाई वाल्व में दो या चार मशीन बोल्ट ही लगता है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है स्पैनर के साइज के बारे में, या बोलेगा कि दो इंच का लाइन है और इसमें डेढ़ सौ क्लास या प्रेशर का flange लगा है तो कितने एम एम या इंच का स्पैनर लगेगा और कितना बोल्ट लगेगा। तो उत्तर में आपको बताना है सत्ताईस एम एम या वन वन सिक्सटीन इंच का स्पैनर लगेगा और चार बोल्ट लगेगा। इस टाइप के क्वेश्चन के लिए मेरा स्पैनर साइज कैसे निकालते हैं ये वाला वीडियो देख सकते हैं। आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। और इस टाइप के चार्ट के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए मेरे साइट को विजिट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, वाल्व को देखकर कैसे पता करेंगे कि यह कितने इंच का वाल्व है, यह कितने प्रेशर या क्लास का वाल्व है, इसका फ्लो डायरेक्शन किधर है। तो उत्तर में आपको बताना है, जब हम वाल्व को देखेंगे तो वाल्व के बॉडी पर ये सब लिखा रहता है।
जैसे कि यह वाल्व है तो इसके बॉडी पर लिखा है कि यह तीन इंच का वाल्व है, इसका प्रेशर क्लास डेढ़ सौ है और यह फ्लो डायरेक्शन है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, oil and gas refinery और petrochemical plant में किस मटेरियल या धातु का हैमर यूज करते हैं और क्यों? उत्तर में बताना है, ब्रास का हैमर यूज करते हैं, क्योंकि ब्रास के हैमर से किसी भी वस्तु पर चोट पहुंचाते हैं तो उसमें स्पार्क नहीं होता है, जिसके कारण फायर होने का चांस कम होता है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, और गैस का हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल लाइन है तो हॉरिजॉन्टल लाइन में और वर्टिकल लाइन में सबसे पहले बोल्ट कौन सा खोलेंगे? उत्तर में बताना है, गैस लाइन को ओपन करने के लिए सबसे पहले विंड डायरेक्शन यानी कि हवा का दिशा चेक करेंगे। उसके बाद हॉरिजॉन्टल लाइन है तो बॉटम साइड का बोल्ट सबसे पहले ओपन करेंगे और वर्टिकल लाइन है तो जहाँ तक हाथ जाता है उस बोल्ट को सबसे पहले ओपन करेंगे। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है फिंगर सेवर के बारे में। फिंगर सेवर का पिक्चर दिखाकर पूछेगा कि यह क्या है या फिंगर सेवर क्यों यूज किया जाता है। उत्तर में बताना है, यह फिंगर सेवर है सर, यह सेफ्टी पर्पज यानी कि सुरक्षा के उद्देश्य से फिंगर को प्रोटेक्ट यानी कि सुरक्षा के लिए यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन ड्राइंग के बारे में पूछ सकता है, क्या आपको पीएनआईडी ड्राइंग देखने आता है? उत्तर में बताना है, हाँ सर, पीएनआईडी यानी कि Piping एंड इंस्ट्रूमेंट ड्राइंग पढ़ने आता है। अगर नहीं आता है तो पीएनआईडी कैसे पढ़ते हैं ये सीख लीजिए। पीएनआईडी कैसे रीड करते हैं ये वीडियो जल्दी अपलोड कर देंगे, मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, पीएनआईडी यानी कि Piping एंड इंस्ट्रूमेंट ड्राइंग को देखकर पूछेगा कि इसमें कितने इक्विपमेंट लगे हैं और कौन-कौन से इक्विपमेंट लगे हैं और कौन-कौन से वाल्व लगे हैं। उत्तर में आपको Piping एंड इंस्ट्रूमेंट ड्राइंग देखकर बताना होगा कि इसमें कितने इक्विपमेंट लगे हैं और कौन-कौन से इक्विपमेंट लगे हैं और कौन-कौन से वाल्व लगे हैं। इसके लिए आपको इक्विपमेंट और वाल्व का सिंबल पता होना चाहिए, तभी आप बता सकते हैं। तो इक्विपमेंट और वाल्व का सभी सिंबल याद रखिए। अगला क्वेश्चन हाइड्रो टेस्टिंग के बारे में पूछ सकता है। हाइड्रो टेस्टिंग करने के लिए क्या-क्या लगता है? उत्तर में आप बता सकते हैं कि हाइड्रो टेस्टिंग करने के लिए compressor, hydro test pump, manifold, minimum two pressure gauge, PSV यानी कि pressure safety valve, pressure hose, water hose, air hose, pipe fitting जैसे कि coupling, union, barrel nipple, hex nipple, bushing, thread reducer, plug, cap इत्यादि। ये सब हाइड्रो टेस्टिंग करने के लिए यूज किया जाता है।
दोस्तों I hope मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो जितना हो सके अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, आईएमओ पर शेयर करें ताकि दूसरे भारतीय तक यह वीडियो पहुंच सके। और साथ साथ सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि हमारा नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। जय जवान जय किसान।